जो भारतीय जनता पार्टी मुझसे कहती है, मैं वही मैं काम में करता हूँ। युवा ही देश की एक रीढ़ की हड्डी होती है, देश का भविष्य है, क्योंकि कांग्रेस हमेशा लड़ाने का काम करती है और बेरोजगारी दर इतनी कम हुई है। मोदी जी ने आत्मनिर्भर भारत बनाया।
राम मंदिर के निर्माण में भाजपा और भाजपाइयों की जो योगदान और उनका जो अनुदान है वो शून्य प्रतिशत भी नहीं है। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना हिमांशु ठाकुर और आप देख रहे हैं आपका अपना channel UT news network. Pushkar Bisht, जो कि काशीपुर नगर निगम के वार्ड नंबर सत्रह के नामित पार्षद भी हैं और भविष्य की राजनीति में ये भी अपने आप को काफी कुछ देख रहे हैं और इनके जो प्रशंसक हैं, इनके जो शुभचिंतक हैं, वो भी इनको काफी कुछ देख रहे हैं। ऐसे में आज पुष्कर बिष्ट जी हमारे साथ मौजूद हैं, आइए इनका स्वागत करते हैं। जी पुष्कर भाई, कैसे हैं आप?
धन्यवाद हिमांशु जी, सबसे पहले तो मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आभार देता हूं कि आपने मुझे यूटी न्यूज़ चैनल में बुलाया और कहीं ना कहीं युवाओं के संदेश आपने आगे पहुंचाने का काम करा, तो उसके लिए मैं आपको धन्यवाद देना चाहता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद हिमांशु जी।
पुष्कर भाई, भाजपा काशीपुर के युवा नेताओं में शीर्ष पर नाम आपका भी आता है। काशीपुर के बदलाव के लिए, काशीपुर के विकास के लिए और काशीपुर की उन्नति के लिए युवा नेताओं की किस प्रकार की भागीदारी मानते हैं?
देखिए हिमांशु जी, मैं कोई शीर्ष नेता नहीं हूँ, मैं एक छोटा सा एक कार्यकर्ता हूँ और मैं ज़मीनी स्तर पर रहना पसंद करता हूँ, धरातल पर रहना पसंद करता हूँ। बाकी भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हूँ। जो भारतीय जनता पार्टी मुझसे कहती है मैं वही मैं काम में करता हूँ। और रही युवाओं की बात, तो युवाओं को हमेशा आगे आना चाहिए। युवा ही देश की एक रीढ़ की हड्डी होती है, देश का भविष्य है। और कहीं ना कहीं आप आज देख रहे हैं भारतीय जनता पार्टी जो युवाओं पर विश्वास कर रही है। और आज आपने उत्तराखंड में देख लिया है, पुष्कर सिंह धामी एक ऐसे युवा हैं, बहुत कम युवा के युवा हैं जो प्रदेश में सबसे कम उम्र के युवा हैं, जिसे मोदी सरकार ने और भारतीय जनता पार्टी ने एक बहुत कम उम्र का युवा मुख्यमंत्री बनाया है। तो कहीं ना कहीं इस प्रदेश में भी युवाओं की उम्मीद जग रही है कि आने वाला समय युवाओं का है।
अच्छा, प्रदेश में और देश में और हमारे अपने काशीपुर में कांग्रेस पार्टी की विचारधारा और उनकी राजनीति को कहां पाते हैं, क्या कहेंगे?
देखिए, कांग्रेस को तो जनता भली भांति जानती है कि कांग्रेस की करनी और कथनी में क्या फ़र्क है। और रही भारतीय जनता पार्टी की, तो भारतीय जनता पार्टी एक आ, हमेशा ही विकास की सोच रखती है और हमेशा ही युवाओं को आगे बढ़ाने का काम करती है। आज आप देख रहे होंगे उत्तराखंड में एक युवा मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी, जो कहीं ना कहीं इस प्रदेश को चहुमुखी विकास की ओर ले जा रहा है, कहीं ना कहीं युवाओं को आगे बढ़ाने का काम कर रहा है। आप शिक्षा ले लो, सड़क ले लो, रोजगार ले लो। और रही यार रोजगार की बात मैं करूँ तो हमारे उत्तराखंड के अंदर हर युवा को काम करने का धामी सरकार मौका दे रही है और युवाओं को आगे बढ़ाने का काम कर रही है।
जी, राम मंदिर के निर्माण में भाजपा और भाजपाइयों की जो योगदान और उनका जो अनुदान है वो शून्य प्रतिशत भी नहीं है, इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
देखिए, जब से देश आज़ाद हुआ है तो कहीं ना कहीं राम भक्तों की और कहीं ना कहीं युवाओं की बहुत बड़ी भूमिका रही है। अभी आप देख सकते हैं अपने इस राम मंदिर को बनाने के लिए कई राम भक्तों ने, राम भक्त शहीद हुए हैं, उन्होंने अपने प्राणों की आहुति दी है। और रही कांग्रेस की बात, कांग्रेस सत्तर साल राज करा, कभी कांग्रेस ने कभी कांग्रेस ने मंदिर के बारे में नहीं सोचता, मस्जिद के बारे में नहीं सोचता और गुरुद्वारे के बारे में नहीं सोचता, क्योंकि कांग्रेस हमेशा लड़ाने का काम करती है और भारतीय जनता पार्टी सभी धर्मों को साथ लेकर चलने का काम करती है। जब से मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की सरकार देश में आई है, आप आज देख सकते हैं मोदी सरकार सभी धर्मों को, सभी जातियों को, सभी युवा वर्ग को, सभी महिलाओं को, सभी बुजुर्गों को साथ लेने का काम करती है। आप देखिए आज अयोध्या मंदिर बनने जा रहा है, बाईस जनवरी का उसका उद्घाटन है। और, और सबसे पहले आ, मैं मोदी सरकार का भी धन्यवाद देना चाहता हूं कि सबसे पहले जो है वहाँ पे जो रामलला के दर्शन करेंगे उत्तराखंड करें, उत्तराखंड के राम भक्त करने जा रहे हैं। आप देख सकते हैं कि जब से मोदी सरकार आई है, मोदी सरकार ने राम मंदिर को बिल्कुल राम भक्तों की चिंता करी, उस मंदिर की चिंता करी और कहीं ना कहीं उस मंदिर को बनाने का काम करी और हमारी मोदी सरकार सुप्रीम कोर्ट करी, क्योंकि कोर्ट का जो निर्णय होता है अंतिम निर्णय होता है और कहीं ना कहीं राम भक्तों के राम भक्तों के राम भक्तों की चिंता करते हुए और देश के प्रत्येक नागरिक की चिंता करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया और आज कहीं ना कहीं ये आज राम मंदिर बन रहा है। और मैं इसके लिए मोदी सरकार को और राम भक्तों को धन्यवाद देना चाहता हूँ।
अच्छा, विपक्षी हमेशा इस बात को खुद भी कहते हैं कि भाजपा का जो पसंदीदा काम है वो काम है धर्म की राजनीति, जाति की राजनीति और बंटवारे की राजनीति, और हमारा जो पसंदीदा काम है वो है रोजगार की राजनीति, शिक्षा की राजनीति और विकास की राजनीति।
देखिए आज कहीं ना कहीं आप आंकड़े उठा के देखिए, बेरोजगारी दर इतनी कम हुई है। मोदी जी ने आत्मनिर्भर भारत बनाया, क्योंकि मोदी जी कहते हैं, आप हर युवा से कहते हैं कि आप नौकरी मत मांगिए बाकी नौकरी दीजिए। आज पुष्कर सिंह धामी जी के नेतृत्व में इन्वेस्टमेंट समिट यहाँ पे हर देश विदेश से यहाँ पे उत्तराखंड में निवेश करने के लिए आ रहे हैं। मोदी मोदी जी के नेतृत्व में आप देख सकते हैं हर राज्य में हर राज्य में देश विदेश से लोग निवेश करने आ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये मोदी जी की उनकी उपलब्धि कहें या उनको उनकी मैं जितना भी उनको धन्यवाद देना चाहता हूं वो कम है। आज हर युवा हर युवा बेरोजगार नहीं रोजगार है। आप देख सकते हैं मुद्रा लोन आप देख लीजिए, इसके अलावा आत्मनिर्भर भारत के अंतर्गत हर युवा अपना काम करने का काम कर रहा है, अन्य लोगों को रोजगार देने का काम कर रहा है। तो मैं समझता हूं कहीं ना कहीं हर युवाओं को मोदी सरकार आगे बढ़ाने का काम कर रही है। तो और इसके अलावा आप प्रदेश में देख सकते हैं धामी जी हर युवा की चिंता करते हैं, हर युवा को रोजगार देने का काम करते हैं। आप पहाड़ों में चले जाइए, आप अन्य देशों में अन्य राज्यों में चले जाइए तो हर जगह आपको युवा ही मिलेगा और कहीं ना कहीं कोई युवा निराश नहीं है। हर युवा को मोदी सरकार और धामी सरकार और भारतीय जनता पार्टी सरकार आगे बढ़ाने का काम कर रही है।
अच्छा, काशीपुर की प्रदेश के पटल पर और देश के पटल पर जो भारी उपेक्षा अभी नजर आती है उसका असल जिम्मेदार काशीपुर के ही स्वयंभू नेता हैं, इस बात से कितना इत्तेफाक रखते हैं?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी में कोई स्वयंभू नेता नहीं है। भारतीय जनता पार्टी में हर कार्यकर्ता एक कार्यकर्ता बन के काम कर रहा है। यहाँ विधायक भी अगर है तो वो भी एक कार्यकर्ता है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी हर किसी कार्यकर्ता की मां समान पार्टी है। हर कार्यकर्ता कमल का निशान है और हर संगठन जो निर्देश देता है भारतीय जनता पार्टी उसको बिल्कुल कर्तव्यनिष्ठ होकर समर्पित भाव से काम करता है। और कहीं ना कहीं आज सरकार की योजनाओं को, चाहे केंद्र की योजना हो गई चाहे राज्य की योजनाएं होती है, तो यहाँ पे कोई स्वयंभू नेता नहीं है, हर कार्यकर्ता उन योजनाओं को आगे बढ़ाने का काम करता है।
आगामी लोकसभा चुनावों में भाजपा हमारे देश के लिए और हमारे प्रदेश के लिए क्यों जरूरी है, इसके तीन कारण बता दीजिए सिर्फ।
देखिए, जब से पुष्कर सिंह धामी जी इस प्रदेश के मुखिया बने हैं तो कहीं ना कहीं एक युवाओं में आशा की किरण जगी है। उनको धामी सरकार रोजगार देने का काम कर रही है। और आज आप देख सकते हैं, आज ए, क्या कहते हैं, हर जगह, हर शहर, हर गली, हर मोहल्ला, हर नुक्कड़ में सरकार की योजनाएं जगह जगह घर घर तक पहुंच रही हैं। भारत संकल्प यात्रा के, के तहत आज आप देख सकते हैं हर गली में, हर मोहल्ले में, हर ग्रामीण क्षेत्रों में कैंप लग रहे हैं। सरकार की योजनाओं घर घर तक पहुंचाने का काम कर रही है। और, और रही, अभी आपने पूछा कि तीन योजनाएं की धामी सरकार के बारे में आपने पूछा, तो मैं धामी सरकार के बारे में बता दूं, धामी सरकार इस प्रदेश में बहुत अच्छा काम कर रही है। युवाओं को, माताओं को, बहनों को, बुजुर्गों, उनसे बहुत आशाएं हैं। और धामी जी एक ऐसे युवा मुख्यमंत्री हैं जो अंतिम छोर पर बैठे हुए व्यक्ति का विकास करना चाहते हैं। भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो अंतिम छोर पर बैठे हुए व्यक्ति का विकास करना चाहती है। तो मैं कहीं ना कहीं मैं, मैं ये कहना चाहता हूं आपके इस यूटी चैनल के माध्यम से कि कहीं ना कहीं हमारी भारतीय जनता पार्टी सरकार युवाओं तक पहुंच रही है। और रही वाली बात, आज धामी सरकार की सरलीकरण, समाधान और एक सरलीकरण, निस्तारण, ये तीन चीजें धामी जी के शब्द हैं और उन तीन शब्दों पे शासन प्रशासन काम कर रहा है और जनता के सारे काम हो रहे हैं।
अच्छा, पिछले कुछ दिनों में काशीपुर में जो भाजपा और भाजपा से संबंधित कार्यक्रम हुए हैं उनमें कहीं ना कहीं भाजपा के वरिष्ठ और शीर्ष नेताओं में आपसी गुटबाजी नजर आ रही है, ऐसा कुछ विपक्षी भी मान रहे हैं और ऐसा बुद्धिजीवियों का भी मानना है। ऐसे में कैसे नैया पार होगी?
देखिए, ऐसा है, ये लोकतंत्र है और यहाँ पर हर कोई स्वतंत्र है और हर किसी को टिकट मांगने का दावेदार है। हर किसी को उम्मीदें होती हैं कि मुझे टिकट मिले या उसे टिकट मिले। तो जब भारतीय जनता पार्टी निर्णय लेती है, जिसको कमल का फूल दे दिया जाता है, तो सारे कार्यकर्ता एक हो जाते हैं। यहाँ पे कोई अलग नहीं है, सब एक हैं, सब एक छत के नीचे हैं और सबका निशान भारतीय जनता पार्टी, सबका निशान कमल का फूल है और हर कोई यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता है और संगठन नेतृत्व, प्रदेश नेतृत्व जो आदेश करता है उसको वो भली भांति उस काम को वो करते हैं। और यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, सब भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं। और मैं तो ये भी कहना चाहता हूं, भविष्य में लड़ाइयां और मत मनभेद और मतभेद होते रहते हैं और जब टिकट मिलता है सब एक हो जाते हैं।
अच्छा, आपसे मैं व्यक्तिगत रूप से पूछना चाहूंगा कि भविष्य में आपको भी चुनाव मैदान में उतरना है, आप भाजपा और कमल छाप के नाम पर उतरेंगे या अपने किए हुए कामों के नाम पर उतरेंगे?
देखिए, ऐसा है, मैं भारतीय जनता पार्टी का एक छोटा सा कार्यकर्ता हूं। मुझे भारतीय जनता पार्टी में काम करते हुए पंद्रह साल हो गए हैं। मुझे भारतीय जनता पार्टी ने बहुत कुछ दिया है। इस भारतीय जनता पार्टी से ही मेरी पहचान है। मैं आप मैं आपको बताना चाहता हूं इस यूटी चैनल के माध्यम से, मुझे भारतीय जनता पार्टी ने अनेक दायित्व युवा मोर्चा में दिए। मुझे भारतीय जनता पार्टी ने पार्षद बनाया। मुझे भारतीय जनता पार्टी ने ये सिखाया कि जनता के बीच में कैसे काम होते हैं और संगठन में कैसे काम होते हैं। मैं इस भारतीय जनता पार्टी का बहुत बहुत धन्यवाद, आभार देता हूं। और रही बात आपकी टिकट की दावेदारी की बात है, मैंने मैंने स्पष्ट मैंने कह दिया है कि अगर मुझे भारतीय जनता पार्टी इस लायक समझेगी कि मैं इस टिकट के लायक हूं और तो मैं उस पर उस उम्मीदों पर मैं खरा उतरूंगा भारतीय जनता पार्टी के बीच में। और रही बाकी, मैं आपको बता दूं, मैं अपने साढ़े तीन के साल के कार्यकाल में जनता के बीच में ही रहा हूँ मैं, और जनता के बीच में जाना चाहता हूँ। बाकी आप मेरा रिपोर्ट कार्ड कार्ड जो है जनता से ले सकते हैं।
लेकिन हमारे काशीपुर की एक सबसे बड़ी उपेक्षा का उदाहरण यह है कि बीते सात साल से हमारे काशीपुर में ऐतिहासिक फ्लाईओवर का जो निर्माण कार्य है वो पूरा नहीं हो पाया है। और उसके बावजूद जब काशीपुर के जन नेताओं से सवाल किए जाते हैं तो उनका जवाब यही होता है कि जी हां, प्रयास कर रहे हैं। तो इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, मैं ये कहना चाहता हूँ, लहरों में नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। और जब से भारतीय जनता पार्टी आई है, आप देख सकते हैं आज हमारे कहीं ना कहीं नितिन गडकरी जी जब से परिवहन मंत्री, सड़क मंत्री बनते हैं, उन्होंने हर सड़क का जाल बिछाया है, विकास कार्य किए हैं। और हर राज्य में, हर शहर में आपको फ्लाईओवर पुल मिलेगा। रही काशीपुर फ्लाईओवर की बात, देखिए इसमें दो हज़ार सत्रह में इसकी ओपनिंग हो गई थी और आज सात साल होने जा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं हमारी भारतीय जनता पार्टी हमेशा जैसे हमेशा ही चाहती है कि जनता परेशान ना हो, तो हम इस दर्द को समझ रहे हैं। कुछ टेक्निकल दिक्कत आ सकती है क्योंकि जो संस्था है वो संस्था कहीं ना कहीं बताती है कि ये एनएससी है, वो एनएससी, लेकिन सरकार हमेशा फीडबैक लेती है, जनता का फीडबैक लेती है। और रही इस फ्लाईओवर की बात, तो बहुत जल्दी ये 120 दिन के अंदर ये फ्लाईओवर बनने जा रहा है और जनता को ये फ्लाईओवर समर्पित होने जा रहा है।
इस बात की गारंटी आप दे रहे हैं?
मैं गारंटी नहीं दे रहा हूं क्योंकि इसकी गारंटी खुद सस्ता का जो कंपनी है वो बोल चुकी है कि इसको हम तीन महीने में या 120 दिन के अंदर हम इसको बना देंगे, क्योंकि पुल पूरा बन चुका है, सिर्फ पुल को थोड़ा सा ऊपर उठाना है क्योंकि रेलवे का मामला अटका हुआ था, तो रेलवे से अब जाके एनओसी मिल गई है। और बाकी हमारी जो ऊपर फ्लाईओवर की जो लैब, वो जो आपका ये आपका आवास विकास हो गया और आपका इधर ये महाराणा प्रताप चौक है, उधर की पूरी सड़क बन चुकी है, खाली पुल को उठाना है। और मुझे उम्मीद है कि एक सौ बीस दिन के अंदर ये पुल बन जाएगा और जनता को समर्पित हो जाएगा।
कि हमारी नैनीताल लोकसभा सीट से भविष्य में जो चुनाव आ रहे हैं उसमें प्रबल दावेदार आपके हिसाब से कौन? क्योंकि कई और भी कद्दावर ऐसे नेता हैं भाजपा के जो इस बार मैदान में उतरने के लिए कमर कस चुके हैं।
देखिए हिमांशु जी, बड़ा अच्छा प्रश्न आपने किया।
तो कहीं ना कहीं मैं तो यही कहूँगा युवाओं को आगे आना चाहिए। एक युवा ही हर रीढ़ की हड्डी होती है। आपने देखा होगा आज भारतीय जनता पार्टी में हर युवाओं को आगे बढ़ाने का काम करा जा रहा है। आज आपने युवा में किसी ने किसी ने सोचा नहीं था कि इस प्रदेश के एक बहुत ही कम कम उम्र का युवा प्रदेश का मुख्यमंत्री बनेगा, जिसका नाम पुष्कर सिंह धामी है। तो कहीं ना कहीं इस प्रदेश में भी युवाओं की उम्मीद जग चुकी है। तो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी हर युवा पर नजर रख रही है कि कौन युवा किस काबिल है, क्योंकि किसी को क्योंकि जब आप उसको कोई काम दोगे ना तभी वो अपने काम को पहचानता है। और रही भारतीय जनता पार्टी के टिकट की बात, तो हम तो सिर्फ ये कहना चाहते हैं आपके यूटी चैनल के माध्यम से कि जिसको भी भारतीय जनता पार्टी कमल देगी, क्योंकि यहाँ पे दावेदार बहुत हो सकते हैं और जिसको कमल का फूल मिलता है तो वो दावेदार बन जाता है और फिर सब कार्यकर्ताओं की जिम्मेदारी बनती है उसको चुनाव जिताने की।
धन्यवाद पुष्कर बिष्ट जी। तो साथियों, मैं काशीपुर की तमाम ऐसी जनता से जो कि पुष्कर बिष्ट की कार्यनीति और पुष्कर बिष्ट की राजनीति के बारे में जानते हैं, उनसे मैं ये जानना चाहता हूं कि इनके इन वक्तव्यों को लेकर आपके क्या विचार हैं, आप क्या सोचते हैं, कमेंट में लिखकर बिल्कुल जरूर बताइएगा। अगले वीडियो तक के लिए मेरी प्रतीक्षा कीजिए। धन्यवाद।